जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आप सभी को आने वाली नवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। माता रानी की कृपा आप सभी पर बनी रहे, सभी स्वस्थ रहें और सुखी रहें। आज की इस वीडियो में हम नवरात्रि में किए जाने वाले कलश स्थापना के बारे में जानेंगे। कलश स्थापना का शुभ समय क्या रहेगा, किस शुभ मुहूर्त में कलश स्थापना की जाएगी, कलश स्थापना कैसे करनी चाहिए, क्या विधि होती है और अगर कलश स्थापना ना कर पाए तो क्या करें, सारी बातें आज की इस वीडियो में जानेंगे, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। देखिए, सबसे पहले तो एक सवाल हमारे मन में आता है कि हम नवरात्रि की पूजा के समय जो कलश स्थापना करते हैं, क्या वो करना जरूरी होता है? क्योंकि कुछ घरों में कलश स्थापना की जाती है, कुछ में नहीं की जाती है। तो देखिए, आप पूजा बिना कलश स्थापना के भी कर सकते हैं, लेकिन कलश स्थापित करके पूजा करना शुभ माना जाता है। इससे पूजा पूर्ण मानी जाती है। हिंदू धर्म में तो वैसे भी कलश स्थापना को बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। जब भी कोई शुभ काम किया जाता है, कोई पूजा पाठ होती है, तो सबसे पहले कलश स्थापना करते हैं। तो आप भी कोशिश करें कि कलश स्थापित करें। कलश में सभी देवी देवताओं का वास माना जाता है। कलश के मुख में भगवान विष्णु का, कलश के कंठ में भगवान शिव का और मूल भाग में ब्रह्मा जी का वास माना जाता है। कलश के बीच में सभी देवियां वास करती हैं, सभी तीर्थ वास करते हैं। इसीलिए कलश स्थापना को बहुत ही शुभ माना जाता है। कलश स्थापित करने से पूजा पूर्ण मानी जाती है। कलश स्थापना करने के कुछ नियम होते हैं, जैसे सूर्योदय से पहले कलश स्थापित नहीं किया जाता, कलश विसर्जन सूर्यास्त के बाद नहीं किया जाता, राहु काल में कभी भी कलश स्थापित नहीं करना चाहिए और ना ही कलश को विसर्जित करना चाहिए। इसी तरह से अशुद्ध अवस्था में कलश स्थापित नहीं करना चाहिए। तो ऐसे में अगर नवरात्रि के पहले दिन किसी को पीरियड्स हो गए हैं तो उसे कलश स्थापित अपने आप से नहीं करना चाहिए। घर का कोई अन्य सदस्य कलश स्थापित कर सकता है। अब जान लेते हैं साल 2024 के कलश स्थापना के शुभ समय के बारे में। इस बार यानी साल 2024 में चैत्र नवरात्रि 9 अप्रैल यानी मंगलवार से प्रारंभ होगी और 17 अप्रैल बुधवार को समाप्त होगी। कलश स्थापना पहले दिन यानी प्रतिपदा के दिन की जाती है, तो 9 अप्रैल मंगलवार को कलश स्थापना की जाएगी, जिसका शुभ समय रहेगा सुबह छह बजकर दो मिनट से दस बजकर सोलह मिनट के बीच। इस समय में आप कलश स्थापना कर सकते हैं और दिन में ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक अभिजीत मुहूर्त है। आप इस समय में भी कलश स्थापित कर सकते हैं। देखिए, कलश स्थापना पहले दिन की जाती है तो कलश स्थापना करने के बाद ही पहले दिन की पूजा की जाती है।
अब जान लेते हैं कलश स्थापना करने की विधि के बारे में, कलश स्थापित कैसे करें। देखिए, सबसे पहले तो जिस चौकी पर आप माता जी को विराजित करने वाले हैं उसी चौकी पर आपको कलश स्थापित करना है। जहां पर आपने माता जी को विराजमान किया है उनके दाहिनी तरफ यानी सीधे हाथ की तरफ कलश स्थापित करना है। तो आप इतनी जगह चौकी पर बनाकर रखें कि आप कलश स्थापित कर सकें। कलश स्थापित करने के भी दो तरीके होते हैं। आप थोड़े से चावल की ढेरी बनाकर, चावल से अष्टदल कमल बनाकर भी कलश स्थापित कर सकते हैं और आप एक बर्तन में कुछ मिट्टी लेकर उसमें ज्वारे बोकर उसके बीच में भी कलश स्थापित कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर कुछ मतभेद हो सकता है क्योंकि कुछ घरों में चैत्र नवरात्रि में ज्वारे नहीं बोए जाते, केवल शारदीय नवरात्रि में बोए जाते हैं, जबकि कुछ घरों में दोनों नवरात्रि में ज्वारे बोए जाते हैं। तो आपके घर में जैसी भी मान्यता है उसी के अनुसार आपको काम करना चाहिए। देखिए, कलश स्थापना करने से पहले जहां पर आप चौकी लगाने वाले हैं उस स्थान को गंगा जल डालकर आप शुद्ध कर लें। उसके बाद वहां पर चौकी लगाएं, उसके ऊपर लाल कपड़ा बिछाएं। कपड़ा बिल्कुल साफ धुला हुआ होना चाहिए और उसके बाद आप वहां पर माता जी को विराजित कर दें। फिर उनके दाहिनी तरफ यानी सीधे हाथ की तरफ आपको कलश स्थापित करना है। तो कलश स्थापित करने की विधि मैंने आपको बता दी, कैसे करना है वो आपको देखना है। कलश स्थापित करने के बाद कलश में आप जल भर लेंगे, उसके बाद आप उसे स्थापित कर देंगे। कलश के अंदर आपको सुपारी, दूर्वा, अक्षत और सिक्का डालना है। इन्हें डालना बहुत ही शुभ माना जाता है। उसके बाद कलश के मुख पर आप पाँच या सात पत्ते रखेंगे। पाँच, सात, नौ जितने भी आपको मिल जाएं, आम या अशोक के पत्ते आप कलश के मुख पर रख देंगे और उसके ऊपर एक जटा वाला नारियल, जो पानी वाला नारियल होता है ब्राउन कलर का, वो नारियल हमें रखना है। एक बात का ध्यान रखें, नारियल कभी भी ऐसे ही नहीं रखा जाता है, लाल कपड़े में या लाल चुन्नी में लपेटकर और कलावे से बांध कर रखना चाहिए। और नारियल का जो मुख है वो हमारी तरफ होना चाहिए। जो नारियल में तीन आंखें होती हैं, जब हम नारियल को, नारियल की जटाएं छीलते हैं तो उसके अंदर से तीन आंखें निकलती हैं ना, वो पार्ट हमारी तरफ होना चाहिए, तभी नारियल रखना शुभ माना जाता है। एक और बात है, कुछ लोगों का प्रश्न होता है कि जब हम कलश स्थापित करते हैं तो पहले दिन हमने कलश स्थापित किया तो नौवां नवरात्रा आते आते कलश का जल बिल्कुल सूख जाता है, क्योंकि वो मिट्टी का कलश स्थापित करते हैं। तो ऐसे में वे क्या करते हैं, बीच बीच में कलश खोलते हैं और उसके अंदर पानी डालते रहते हैं। तो ऐसा नहीं करना है। आपने पहले दिन कलश स्थापित कर दिया, अब उसे आपको बार बार खोल कर नहीं देखना है, उसमें बार बार आपको पानी नहीं डालना है, पानी नहीं बदलना है। आपको पहले दिन स्थापित करना है और उसके बाद जब आप विसर्जन करेंगे उसी समय पर कलश को खोलना है।
जैसा कि मैंने पहले कहा कि कलश में सभी देवी देवताओं का, सभी तीर्थों का वास होता है। तो ऐसे में जब आप रोज की पूजा कर रहे हैं, माता जी की पूजा कर रहे हैं, आरती कर रहे हैं, तो ऐसे में आपको कलश की भी पूजा करनी है, उनको भी आरती, धूप दीप दिखाना है और पूजा करनी है। कलश स्थापना से संबंधित एक प्रश्न और है। किसी ने कहा है कि अगर हमें पीरियड्स हो जाते हैं और हमारे पास कोई भी नहीं है जो हमारे अलावा कलश स्थापित कर सके, तो ऐसे में क्या करें? तो देखिए, ऐसे में कलश स्थापना तो पहले दिन की जाती है, प्रतिपदा के दिन की जाती है। तो आप ऐसा तो नहीं कर सकते कि आप दो दिन बाद या तीन दिन बाद कलश स्थापना कर लें, ऐसा नहीं किया जाता है। पहले दिन ही कलश स्थापना की जाती है और तभी पूजा की जाती है। और अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तब आप पूजा तो नहीं कर सकते हैं अशुद्ध अवस्था में, लेकिन अगर आप व्रत रखते हैं तो आपको व्रत नहीं छोड़ना है। व्रत नहीं छोड़ा जाता किसी भी अवस्था में, तो आप व्रत रख सकते हैं। पूजा पाठ के लिए अगर आप सप्तशती का पाठ करते हैं या कोई भी कथा कहानी करते हैं तो उसे आप ऑनलाइन सुन सकते हैं। आज के टाइम में तो ऑनलाइन का बड़ा साधन है, आप ऑनलाइन कथा कहानी सुन सकते हैं, व्रत कर सकते हैं। और रही बात कलश स्थापना की, तो कोशिश करें कि आप किसी और से करा लें, घर में ना हो तो पड़ोस में से किसी कन्या को बुलाकर करा लें। और अगर ये भी संभव नहीं है, कुछ भी करना संभव नहीं है, तो आप अष्टमी के दिन, जब आपके यहाँ जिस दिन कन्या पूजन होना है, अष्टमी या नवमी के दिन, उस दिन सुबह सुबह कलश स्थापित करें और उसके बाद कन्या पूजन करके शाम को आप कलश को विसर्जित कर दें। ध्यान रखें, सूर्यास्त से पहले पहले ही कलश विसर्जित कर देना चाहिए, सूर्यास्त के बाद कलश विसर्जित नहीं किया जाता है। तो ये थी जानकारी कलश स्थापना के बारे में। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। हरे कृष्णा, राधे राधे।